जिए उत्तर बिहार में अगा स्टृडी सेंटर दरभूदा इसी पहले संस्थानों जो उत्तर बिहार के साथ जीला ब्यापक घंग से एक-बिरारी बच्चों को चुमके औसके जानों से उसके सहर्स से उसके पशवेशने को कि सितने के लिए उक्टरी मितना में रखने के लि जिसका आज से आगाज हो रहा है यह योजना इसके तहद हम लोग ने प्लाइनिंग रखी है कि हरे एक गाउं का स्वेश से लेके साहर में जितने भी बच्चे हैं जो आई-टी, मेडिकल और बोर्ड के लिए बेहतर व्यवस्था चाहते हैं उनके लिए एक बेहतरीन प्लेट्पॉम की निगत कई वर्षों से हमेशा ओमेगा स्टडी सेंच दरभन का कहीं से बेहतर रहा है और प्रती वर्ष लिया अपने बीते वर्ष के रिजल्ट से और बेहतर रिजल्ट भूया है साथी बड़े हर्ष के साथ में आपको बताना चाहते हैं कि मिल्सामिचल के धर्थी ये पहले संस्था है जो इसी धर्थी पे अपना स्टार्ट लिया है और यहीं से बढ़के इसमें पूरे उत्तर विहार में ऐसा पहला कुर्षिंग बनने का सवाधिया से इसमें यहां कि अग्रावगन की निल्हावी बच्छे उनके विश्वास का बहुत बड़ा योग्दान है साथी साथ संस्थान ने बेहतरीन का टीम लगाया है जिसमें हमारे संस्थान में होने का सब्जेक्ट वाइज और शेक्सन वाइज इस्पेस्लिस्ट अगेज जो ब अग्राव बड़ा इसे रहा है उन संस्थानों के लिए फैकल्टी इसका बहुत वरा टीम है जो टीम दीनडाब एक करते हैं चुकि ओमेगा की राइंकर बिल्डिंग भी है वही सिखशक भी राते हैं और मेरावी शात्र भी वही पे राते हैं चातर शात्राओं के राइने कि वहाँ दीनडाब क्लासेज के बाद भी पूर्णता शमर्पित वहाव से अपना क्राम कर लिए बच्छों के बेहतरीन विजलित में अपना 100% यह उदान दे रहे हैं ओमेगा स्वाइन साइवलेटिव देस्ट के पीछे सबसे बड़ा यह है कि इसके पीछे का जो संथान के ताला संधियातों ने बहुत पैसा कर्श करना परता है और उनकी आर्थी किस्ति में रखता है और 1.95 क्लूर रूपे तुम लोगों का स्कॉलर स्थिप्में इसके तहर तुम लोग बड़ा है जो ओवराल टॉपरे स्टुजेंट उसमें क्या बने जाल रूपे कै अएस साथ ही हमने इसको ऐसे बच्व में से कुछ बच्व को लिए और इसके ताहत रहा है कि इसके ताहट हुना यह है कि डिस्टिंग का रखन वाई जो भी तॉपर बच्च्व को लापटाप लिए जो से के पनागतों के लिए बैक्त मैं सके बाद बहुत सारे बच्व को और साथ की 100% फ्री पढ़ाई की ववस्ता की गई है तॉप फ्री ए स्टुजेंट है और रेस्टुजे ए स्टुजेंट है उनको 100% फ्री प्री किया गया है 75% फ्री किया गया है इसा पूरा स्लाव है जो आप इसमें इटेंट में देखेंगे मैं आपको और क्रम बदर मुषे इसको बताऊंगे इस एबिलिटी टेस्ट में पार्ट्सिकेट करने वाले जो बच्चे होंगे वो बच्चे होंगे जो इस बड़ 10 दस्मीटी परिक्षा दे जाए वो विहार सब्सक्राइब करने का मौता है कि इस धर्ती से अपना संकल्प प्राडम के लिए यहां से इसको निखार के हम देश के अस्तर के लिए उसक्रम में यह हमारा रहा है अभी तक और यह अगला प्रयास इसी करी में हम आगे बढ़ रहे हैं और इस वार पिछले बार हमने से तीन जिला को टार्गेट किया और इस वार हमने तरभूंगा मदवणी मुझफर कूर सहरसाथ सुपावल सीटा मधी समस्ते ही कि सारे जिला को इस रेडी में रखता है और इसके फॉर्म के थे हमने सारे नीजी भी जाला है कि कि ऑफिस में इसका फॉर् इस्टिक वाइड रिजल्फ है और हमें उमीद है जिस तरह से बच्छों का योगदान पूर्व में हमें मिलता रहा है कि मेरे देरे ओमेगा इस टेस्ट को टेस्ट के अस्तर पे लिखे जाएगा तो कि इस संस्थान में ऑनलाइन ऑफ्लाइन टेस्ट की भी बश्ता है और ऑनलाइन टेस्ट में हम उने लगभग अल ओभर इंडिया अभी तक 28,000 बच्छों को इस एंस्थान से जोड चुके हैं जो फ्री ऑफ्लाइन टेस्ट कास्लिटी एवल करते हैं साथ में हमारा स्ट डी मेंटरियल दे है वह काफी बहतरी देख सिख्यकों का समू है और एक special गाइड-लाइन है हमारे मेंटरिय्स साथ ही लोग हैं उनके समूपनॉपाव के साथ जो उनकी मेंटरिय होती है बच्छों के बच्छों का इस परवीजन है वह जिसके करन हम बहत प्रफटर रिजल्ट हर एक साल अपनों को दिखा पाते हैं और उम्मीद करते हैं कि यह मेगा साइंस अब टिटेश्ट पाजिन प्रफटर रहेगा और ज्यादा से ज्यादा ऐसे बच्छे जो मेधावी होते हुए आर्थिक रूप से अगर अश्य प्रेट्टाओं में नहीं आपाते हैं उनको समाज के हर एक होने से बहुंद के लाएं और बेहतरीन सिक्षा उनको दें और एक बेहतर रिजल्ट लेके राष्टर में में हम लोग अपना योग है इधी देश्ट के साथ हुए इसको प्रड़ंक किया है और इस आगाज आज ही से है और सोंबार से सबसे बरी बात है कि इस परिक्षा में संबिलित होने के लिए बच्चों को कोई चार्ज नहीं है जैसे कोटा दिल्ली कटना या बाहर की जो बरे संखान उन लोगों का क्या है ने कि वो लोग भी यह इसका लोग टेस्ट के नाम पर डाटा कैलेक्शन का हम लोगों का उद् ऐसी परिक्षा सेवर्श की उलोग है उनको प्रिक्षा रिख्या में उनका अपना निसी विद्याल है वह उनका परिक्षा करिण्द होरा और साथ है एक ऐसा कॉमन सेंटर हम लोग दे रहे हैं जो जिलावाइस अलग-अलग है उसका में लिस्ट आपको प्रॉप्ट करना है जिस सेंटर पर वो एक निस तारीक को बच्छे जाके अपना एक्जाम देशाइए